स्वागत है आप सभी का आपके अपने YouTube channel mathsaware पे। ये जो हमने सीरीज चलाई हुई है शाम को chsl में, जिसमें आपको पूरा मैथ्स कराएंगे, उसमें जो सीरीज स्टार्ट हुई है वो पहले अलजेब्रा की हुई है, बाकी सारे चैप्टर्स की भी टॉपिक वाइज सारी सीरीज बनाई जाएंगी। तो इसमें हमने अलजेब्रा की जितनी अभी तक वीडियो बनाई है उनका लिंक जो है वो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आप जाके वहां देख सकते हैं। ये सारे प्रीवियस ईयर्स के और उनसे अलग जो भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस आ सकते हैं वो हमने कवर अप किए। ये जो क्वेश्चन लिया है this is of 2017, इसमें five x minus forty is equals to three x, जहां एक्स स्क्वायर या एक्स की कोई घात नहीं दी होती है, एक्स की कोई भी पावर नहीं दी होती, वहां सीधा सीधा क्वेश्चन होता है। बस आपको वैल्यू को इधर से उधर करना है। जैसे यहाँ थ्री एक्स को इधर ले आएंगे तो पाँच एक्स माइनस तीन एक्स हो जाएगा और ये चालीस इधर जाके प्लस का चालीस हो जाएगा, तो ये दो एक्स बराबर चालीस काटेंगे तो यहाँ बीस मिल जाने वाला है, तो एक्स की वैल्यू मिल गई हमें बीस। ये वैल्यू निकालने के बाद आपको जो चाहिए उसमें सीधे सीधे इसका मान रख सकते हैं। दो एक्स माइनस ग्यारह चाहिए तो दो इंटू एक्स की वैल्यू है बीस माइनस ग्यारह करेंगे तो चालीस माइनस ग्यारह होता है उनतीस। मेरा ऑप्शन वन जो है वो करेक्ट आंसर होगा। इस तरीके से आप इस क्वेश्चन को कर पाएंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, उसने कहा the simplified form of x plus three का whole square plus x minus one का होल स्क्वायर क्या होगा। इसके लिए सबसे आसान तरीका होता है कि आपने सीधे सीधे x का अपने आप से कुछ भी मान लेना है, कुछ भी मान ले लीजिए, आपकी मर्जी है। तो x को मैं वन ले लेता हूं, तो ये क्या हो जाएगा, वन प्लस थ्री हो जाएगा फोर, फोर का स्क्वायर प्लस इसमें मान रखूंगा तो वन माइनस वन जीरो हो जाएगा, तो चार चौक सोलह हो गया। अब इस x को मैंने जो एक माना है वो ऑप्शन में रखेंगे, जिस भी ऑप्शन में सोलह बन जाएगा वो ही मेरा आंसर होगा। तो यहां मैं इसमें रखूं तो वन का स्क्वायर वन और टू वन जो टू, वन और टू थ्री, थ्री और प्लस फाइव एट बनेगा। अब इस पूरे की वैल्यू बनी है एट, जो कि मुझे चाहिए सिक्सटीन। अब नेक्स्ट ऑप्शन में देखूं तो यही सेम इक्वेशन दे रखी है, तो इसकी भी वैल्यू बनेगी एट, लेकिन बाहर दो गुना में है तो दो गुना एट बराबर हो जाएगा सोलह। तो ऑप्शन दो मेरा मैच कर गया, सोलह उससे बन के आ गया, बाकी किसी से सोलह नहीं बनेगा, आप पुट करके भी देख सकते हैं। तो ये था टू थाउजेंड सेवनटीन का क्वेश्चन। आपको ऐसे करना है, बस एक वैल्यू रखनी है, आप कोई भी वैल्यू रख सकते हैं, बस छोटी से छोटी रखेंगे तो जल्दी आंसर आएगा। आप चाहो तो यहाँ जीरो भी रख सकते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन में क्या कह रहा है, two A P Q, two A P Q is equals to P plus Q का whole square minus P minus Q का होल स्क्वायर। जब हम ए प्लस बी का होल स्क्वायर करते हैं और उसमें से माइनस करते हैं ए माइनस बी का होल स्क्वायर, तो हमें मिलता है चार ए बी, मतलब चार गुणा में पहली संख्या गुणा में दूसरी संख्या। उसी चीज को अगर यहां मैं अप्लाई करूं तो इस सारे को सोल्व करके मुझे मिलेगा चार गुणा में पहली संख्या गुणा में दूसरी संख्या।
तो p और q से p और q cut जाएगा, दो दूनी चार, तो a की वैल्यू मेरे पास यहाँ से दो आ जाएगी। इस तरीके से आप कर सकते हैं। तो इसमें हमने यूज किया है a plus B का होल स्क्वायर और a minus B के होल स्क्वायर के डिफरेंस का जो तरीका होता है उसको। ये था 2017 का सिर्फ थर्ड का। ये बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ये CHSL 2017 में पूछा गया था, ये इससे ज़्यादा बार भी पूछा गया, उससे पहले भी ये पूछा गया है। तो इस क्वेश्चन में एक्चुअली में क्या करना होता है कि आपको x की पावर 6 चाहिए, x की पावर 6 चाहिए तो आपको पहले स्क्वायर बनाना है, फिर उसका क्यूब करना है। अब पहले तो क्या करें, इस दो को इधर लाके मल्टीप्लाई कर दें, दो को मल्टीप्लाई करते दो एक्स बनेगा और साथ में वन बाई फोर एक्स इसके साथ भी दो की मल्टीप्लाई होगी तो दो दूनी चार बराबर में बचेगा पाँच, इसका मतलब दो एक्स प्लस में एक बटा दो एक्स मेरे पास पाँच आ गया। पहला स्टेप आपको ये करना है। सबसे पहले ये करने के बाद फिर आपको यहाँ क्यूब बना, मैंने बताया क्यूब करके, जैसे x की पावर छः है तो आपको स्क्वायर करके उसका क्यूब करना है या फिर क्यूब करके उसका स्क्वायर करना है, दोनों में से एक कंडीशन करनी है। तो मैं क्या करता हूँ, पहले इसका क्यूब कर लेता हूँ, इस वैल्यू का क्यूब कर लेता हूँ। इधर का क्यूब होगा तो इधर भी क्यूब हो जाएगा, दो का क्यूब कर, इसमें a plus B का whole cube, a plus B का होल क्यूब जो होता है वो होता है ए क्यूब पहली संख्या का क्यूब प्लस बी क्यूब दूसरी संख्या का cube plus three A square B, मतलब पहली संख्या का स्क्वायर दूसरी संख्या एज it is और थ्री ए बी स्क्वायर। लेकिन इसको ऐसे ना लिख के हम इसको दूसरे तरीके से यूज करते हैं और वो दूसरे तरीके से हम इसे कैसे लिख सकते हैं, तीन पहली संख्या गुणा दूसरी संख्या और ये यहाँ पे प्लस था, ए प्लस है तो अंदर में ए प्लस बी, ऐसे आप इसको यूज करेंगे। तो उसी फॉर्म में मैं इसको लिख लेता हूँ। तो उसी फॉर्म में लिखने से ए का क्यूब, दो का क्यूब होता है आठ, आठ एक्स क्यूब हो जाएगा, प्लस इसका हो जाएगा वो एक बटे में आठ एक्स क्यूब, ऐसे बन गया। और फिर प्लस में हमें करना है तीन ए बी, तीन ए, ए है टू एक्स और बी है एक बटा दो एक्स और गुणा में लेना है A plus B, A plus B का मतलब हो गया टू एक्स प्लस एक बटा दो एक्स। इसको यहाँ से हटा लेते हैं, इसको यूज कर चुके हैं, तो ये ऐसे हो जाएगा। अब आप देखें ये एट एक्स क्यूब प्लस एक बटा एट एक्स क्यूब, इसको ऐसे कैसे रखो, दो एक्स से दो एक्स कट गया तो ये बचा प्लस में तीन गुना और दो प्लस एक बटा दो एक्स, जिसकी वैल्यू हम ऊपर निकाली थी हमने पाँच बराबर। अभी सारे का क्यूब किया बराबर में पाँच का भी क्यूब हुआ, पाँच पंजे पच्चीस पंजे एक सौ पच्चीस हो जाएगा। और आप क्या करें, इस पंद्रह को ले जाके उधर दूसरी तरफ माइनस कर दें तो ये बनेगा eight x cube plus one upon eight x cube बराबर एक सौ पच्चीस में से पंद्रह जाएगा तो एक सौ दस बचेगा। ये आप अगर यहाँ लघुत्तम लें तो आपको क्या मिल, मिल जाएगा, चौंसठ x cube plus one upon eight x cube, यही तो आपको चाहिए था, जो कि बराबर है एक सौ दस के। तो इस तरीके से इसे करना है, इसको ऐसे सोल्व करते हैं।
Next question, what is the value of two minus two z plus z square. Two minus two z plus z का स्क्वायर गुणा में two plus two z minus z का स्क्वायर, जबकि आपको z plus two by z का मान दो दिया है। यहां आप एलसीएम लें, z इंटू जेड क्या होता है, z का स्क्वायर प्लस में दो, और ये z लघुत्तम होके इधर आ जाएगा, दो z बन जाएगा, तो z स्क्वायर प्लस इसको दो लिखेंगे और इस दो z को इधर ले आए, माइनस दो z बराबर कितना हो गया, जीरो। Z स्क्वायर प्लस दो, ये देखो z स्क्वायर प्लस दो और माइनस का दो z कितना आया है, जीरो आया है। उसको यहां पुट करूं तो इस वैल्यू का कोई मतलब ही नहीं बचता, तो जीरो की किसी से भी मल्टीप्लाई होके जीरो ही बन जाता है, तो इस पूरे का मान जो होगा वो जीरो हो जाएगा। Four x square equals to fifteen square minus nine square. अब यहां ये देखें, पंद्रह के स्क्वायर में से नौ का स्क्वायर जाना है। जब A square minus B square होता है, मतलब एक संख्या का स्क्वायर में से दूसरी संख्या का स्क्वायर माइनस किया जाता है, तो आप सीधे उन दोनों का जोड़ पंद्रह और नौ चौबीस और गुणा में उन दोनों का अंतर गुणा छः लिख सकते हैं। A plus B A minus B लिख सकते हैं उन दोनों की गुणा। तो इसका मतलब फोर एक्स स्क्वायर को हम लिख सकते हैं चौबीस गुणा में छः और चार छः चौबीस। अगर मैं इसका रूट करने जाऊं तो x बराबर छः गुणा छः छत्तीस का रूट होता है छः, तो इसका मतलब इसका पूरे का आंसर आएगा option second. Two x minus five y जो है वो पाँच के बराबर है और टू एक्स माइनस वाई जो है वो नौ के बराबर है। तो आपको ऐसे क्वेश्चंस में सीधा अपने आप से कुछ ऐसी वैल्यू मान लेनी है कि ये इक्वेशन सेटिस्फाई हो जाए। तो यहाँ नौ लाने के लिए सीधा सा है कि मैं x को पाँच मान लूँ, पाँच दूनी दस, और y को एक मान लूँ, दस में से एक जाएगा तो नौ। वही वैल्यू यहाँ भी सेटिस्फाई होनी चाहिए इस इक्वेशन में। मैंने x को पाँच माना, दो पंजे दस, माइनस वाई को एक माना, दस माइनस पाँच बराबर पाँच। तो अब आप इन वैल्यू को यहाँ जो आपको फाइंड आउट करना है उसमें पुट कर सकते हैं, क्योंकि दोनों वैल्यू मैंने वेरीफाई कर चुका हूँ। तो x को हमने माना है पाँच और y को माना है एक, तो इसका मतलब ऑप्शन सेकंड आपका जो है वो करेक्ट आंसर है। सिंपल, इसमें मैंने पहले भी क्वेश्चन में समझाया कि जब आपके पास x का स्क्वायर नहीं होता है, क्यूब नहीं होता है, मतलब सीधा x की एक ही पावर होती है, तब सीधा इक्वेशन को सोल्व किया जाता है। कैसे? सिक्स एक्स, ये चार एक्स इधर आके माइनस हो जाएगा, सात ये पांच उधर जाके प्लस हो जाएगा, दो एक्स बराबर हो जाएगा बारह और दो छिक्के बारह। अब आपको छह जो है ये x का मान आया, इसको उठा के यहाँ पुट कर देना है, छह और एक सात, सात का क्यूब करेंगे तो तीन सौ तैंतालीस मिल जाएगा। तो ऑप्शन चार जो है आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा।
X plus one upon x की वैल्यू दी है पाँच, आपसे पूछा x की पावर पाँच प्लस वन अपॉन एक्स की पावर पाँच कितना होगा। इस टाइप के क्वेश्चन को मैं कई बार ही समझा चुका हूं प्रीवियस वीडियोस में, तो ये मैं उम्मीद करता हूं कि आप लोग इस क्वेश्चन का आंसर कमेंट बॉक्स में लिख देंगे, मैं आपके आंसर्स का वेट करूंगा। चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में न्यू ट्रिक्स एंड क्वेश्चंस के साथ। जिन्होंने चैनल सब्सक्राइब नहीं किया प्लीज कर लो, ऐसे बढ़िया वीडियो पाने के लिए कर लो यार, आप लोगों का क्या जाता है, करो, चैनल सब्सक्राइब करो, बढ़िया बढ़िया वीडियो मिलेगी आप लोगों को, बढ़िया बढ़िया क्वेश्चंस मिल रहे हैं, प्रीवियस ईयर के सारे क्वेश्चन मैं इसमें कवर अप कराऊंगा। chsl की एक बढ़िया आपको सीरीज मिलने वाली है यहाँ पे। चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, thank you.